नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। भारत के लिए गर्व की बात है, france ने अपने National Day, जिसको bastilleday बोलते हैं, उसके लिए हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी को chief guest के तौर पर आने का न्योता दिया है और हमारे प्रधानमंत्री जी bastilleday के दिन एज ए chief guest जाएंगे भी। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस दिन को france अपना National Day मानता है, bastilleday का मतलब क्या होता है, इसका इतिहास क्या है और ये जो chief guest बुलाया गया है हमारे इंडियन प्राइम मिनिस्टर को, ये क्यों इंडिया और france के जो रिलेशंस है उनके लिए काफ़ी सिग्निफिकेंट है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, tech, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री narendermodi भारत के दूसरे प्रधानमंत्री होंगे जिनको france के bastilleday में गेस्ट ऑफ ऑनर जो है वो दिया जाएगा। उन्हें एज ए chief guest वहाँ पे बुलाया गया है। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर narendermodi जो हैं वो 14 जुलाई को जो france में bastilleday की सेलिब्रेशन होगी उसमें गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पे वहाँ पे मौजूद रहेंगे। इसके साथ साथ france के bastilleday में जो परेड होगी वहाँ पे हमारी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का कंटिंजेंट भी पार्टिसिपेट करेगा अपने फ्रेंच काउंटर पार्ट्स के साथ। काउंटर पार्ट का मतलब होता है जैसे मान लो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है तो france का प्राइम मिनिस्टर होगा, तो ये दोनों एक दूसरे के क्या हुए, काउंटर पार्ट। जैसे इंडियन आर्मी है वैसे france की आर्मी है, तो ये दोनों एक दूसरे के साथ क्या हुए, काउंटर पार्ट हुए। तो जो फ्रेंच के काउंटर पार्ट्स हैं उनके साथ हमारी इंडियन आर्म फोर्सेस का कंटिंजेंट भी पार्टिसिपेट करेगा परेड में। और एक बहुत बड़ी बात होती है कि जब किसी दूसरे देश का जो National Day है, जो हम आगे देखेंगे कि किसको france अपना National Day मानता है, तो उस दिन किसी और देश की जो आर्मी है वो उस देश की जो खुशी वाला दिन है उसमें जो आर्मी परेड है उसमें अपना एक कंटिंजेंट जो है वो पार्टिसिपेट करे। यह बताता है कि इंडिया और france का जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे हैं कि एक दूसरे का जो खुशी का दिन होगा उसमें भी हम एक दूसरे की आर्मी कंटिंजेंट को परेड में उतार रहे हैं। अब देखिए, हर साल bastilleday जो है वो पेरिस के एक फेमस एवेन्यू डेस चैम्प्स एलिसीज नाम का एक फेमस एक जगह है जहाँ पे ये परेड होती है। ये उसी प्रकार से है जैसे भारत की रिपब्लिक डे परेड कर्तव्य पथ पर होती है। अब देखिए, कर्तव्य पथ, इसको पहले राजपथ बोलते थे, अभी कुछ समय पहले इसका नाम कर्तव्य पथ रखा गया है। तो यहाँ पे सवाल है कि क्यों रखा गया, फिर इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इन सारी की सारी चीज़ों को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, जहाँ पे मैंने आपको काफ़ी अच्छे से एनिमेशन के माध्यम से समझाया था कि राजपथ था क्या, इसका नाम राजपथ क्यों पड़ा, ये कब बनाया गया, किसके द्वारा बनाया गया और अब इसका नाम राजपथ से बदल के कर्तव्य पथ क्यों रखा गया है। तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है GK पॉइंट ऑफ व्यू से भी और एक भारतीय होने के नाते भी हमें इन चीज़ों का पता होना चाहिए। तो जैसे इंडिया की रिपब्लिक डे की परेड कर्तव्य पथ पे होती है, वैसे france का जो bastilleday होता है उसकी जो मिलिट्री परेड है वो पेरिस के famous Avenue des Champs Elysees में होती है। ये आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको बता रहा हूँ भाई यहाँ पर होगी। अब क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री जा रहे हैं तो थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। अब देखिए, france के जो हेड हैं यानी जो वहाँ पे हेड ऑफ स्टेट होते हैं वो पांच बार 1951 से लेके अभी तक पांच बार रिपब्लिक डे में एज अ गेस्ट बुलाए गए हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि भारत में रिपब्लिक डे में किसी भी देश के हेड को यानी कि प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर को जब chief guest बुलाया जाता है तो उसका क्राइटेरिया क्या होता है, कैसे किसी देश के प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट को चुना जाता है कि इस बार का रिपब्लिक डे में ये बंदा जो है इस देश का प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट जो है, राष्ट्रपति जो है वो chief guest होगा। इसको मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है कि भारत में कैसे रिपब्लिक डे के दिन chief guest को चुना जाता है कि भैया इस बार का जो रिपब्लिक डे है उसमें chief guest ये व्यक्ति होगा। तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको काफ़ी नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। इसके साथ साथ रिपब्लिक डे के ऊपर हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक अलग वीडियो में कवर किया है, आप उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। सारे Videos के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, इसलिए एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक करिएगा। लेकिन narendermodi ji second prime minister हैं इंडिया के, जो वहाँ पे as a guest of honour Bastille Day के दिन जाएंगे। तो इससे पहले सवाल है कि कौन पहले गए थे, पहले प्रधानमंत्री कौन बने, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सवाल भी पूछा जा सकता है क्योंकि आजकल ये खबरों में है कि वह bastille डे में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर पार्ट ले रहा है। तो ये सेकंड प्राइम मिनिस्टर हैं narendermodi। तो पहले कौन थे? मनमोहन सिंह जी थे, जिन्होंने 2009 में जो bastille डे सेलिब्रेशन थी france की, वहाँ पे as a guest of honour गए थे। अब मोदी जी की जो प्रेजेंस होगी पेरिस में bastille डे के दिन, ये काफ़ी सिग्निफिकेंट है क्योंकि इसी साल भारत और france अपने सेलिब्रेट कर रहा है 25 साल की जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। तो जो भारत और france के बीच की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उसके 25 साल भी इसी साल पूरे हो रहे हैं, जिस साल प्रधानमंत्री narendermodi सेकंड प्राइम मिनिस्टर बन के france की bastille डे जो National Day परेड होगी वहाँ पर as a guest of honour जा रहे हैं। जो फ्रेंच की एम्बेसी है भारत में, उसने कहा कि it is a moment for the French to celebrate what binds them together. ये वो मोमेंट है जो france के लोग सेलिब्रेट करते हैं उन चीज़ों के लिए जो उन्हें टुगेदर एक साथ बाइंड करके रखते हैं, specially the values of liberty, equality, fraternity. Liberty, equality और फ्रेटर्निटी की जो वैल्यूज़ हैं, और यही कुछ वैल्यूज़ हैं जो हमारे भारत के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में भी लिखी गई हैं। देखिए दोस्तों, Indian Polity को मैंने एक अलग सीरीज़ में कवर किया है। हालांकि अभी हमने कुछ Videos बनाई हैं, बाकी Videos बनानी हैं, धीरे धीरे करके हम एक एक करके सारे टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो उन्हें भी देख सकते हैं। जाइए हमारी पॉलिटी Playlists में, वहाँ पर आपको काफ़ी Videos मिल जाएंगी और आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि बाकी जो Videos हैं वो भी आप तक पहुँचती रहें, और हमारा बेल आइकॉन भी जरूर दबाइएगा। तो प्रियम्बल में जो चीज़ों का वर्णन है, हालांकि प्रियम्बल में और भी बहुत चीज़ों का वर्णन है, लेकिन उसमें ये चीज़ें भी आती हैं। तो यही जो वैल्यूज़ हैं जो france के लोगों को टुगेदर एक साथ बाइंड करके रखती हैं, उनको सेलिब्रेट करने का मोमेंट है जो bastille डे है, ऐसा कहना है france की एम्बेसी का जो भारत में है। अब सवाल आता है कि इतनी देर से मैं कह रहा हूँ bastille डे, bastille डे, तो असल में bastille डे है क्या, बैस्टाइल होता क्या है? देखिए दोस्तों, 14 जुलाई को हर साल france अपना National Day मनाता है जिसे bastille डे बोलते हैं। बैस्टाइल का इंग्लिश में मतलब होता है जेल या प्रिजन। एक किस्म की जेल या प्रिजन, उसको हम बैस्टाइल बोलते हैं, इंग्लिश में उसको जेल या प्रिजन बोलते हैं। तो अब ये किस जेल की बात हो रही है, है क्या ये पूरा कंसेप्ट? देखिए, France में एक समय था जब वहाँ पे मोनार्की हुआ करती थी, जैसे मोनार्की समझते ना, राजे महाराजे, तो वैसे एक मोनार्की हुआ करती थी। उस मोनार्की का नाम था बॉर्बन मोनार्की। अब यहाँ पे हुआ क्या कि बेस्टाइल जो था वो एक मीडिएवल फोर्ट्रेस के तौर पे कंस्ट्रक्ट किया गया था और इसको एज अ स्टेट प्रिजन के तौर पे यूज़ किया जाता है। इसीलिए मैंने कहा ना कि बेस्टाइल इंग्लिश में क्या मतलब हुआ, जेल या प्रिजन। तो इसको as a state prison, state prison का मतलब क्या हुआ कि स्टेट का प्रिजन, मतलब वो जो राजा है, मोनार्की है, उनके द्वारा अगर किसी को जेल भेजा जाएगा तो वो इस प्रिजन में भेजा जाएगा, इस जेल में भेजा जाएगा बेस्टाइल नाम की। सबसे पहले ये मिडिएवल फोर्ट्रेस के तौर पे बनाया गया था, लेकिन इवेंचुअली यानी बाद में इसको as a state prison use किया जाने लगा। अभी यहाँ पे जिसको भी जो वहाँ का राजा हुआ करता था इस मोनार्की का, उसे अगर जेल में भेजना हो तो वो सीधा उसे कहाँ भेजता था, बेस्टाइल जेल में उसे भेजता था। और वहाँ के राजा के बोलने पे जिन प्रिजनर्स को सीधा बेस्टाइल जेल में भेजा जाएगा उनका ना तो कोई ट्रायल होगा, ना उनके पास कोई राइट ऑफ अपील होगा, वहाँ उन्हें बस सीधे पकड़ के जेल में डाल दिया जाएगा, जो ये बेस्टाइल जेल है। इवन कोई पॉलिटिकल प्रिजनर जो रूलर के और जो लॉ एंड ऑर्डर है उसके खिलाफ भी बोले और रूलिंग जो किंग है, जो राजा है उसके खिलाफ भी बोले, तो उसको भी पकड़ के सीधे बेस्टाइल जेल में डाल दिया जाएगा। अब अगर कोई डिटेन सिटीजन है, डिटेन का मतलब होता है पकड़ना, तो अगर कोई डिटेन सिटीजन है और ट्रायल के अगर वो वेट कर रहा है, मतलब अभी तक ट्रायल हुआ नहीं है, तो उसे भी सीधा बेस्टाइल जेल में डाल दिया जाता था। अब हुआ क्या कि धीरे धीरे यहाँ पे जो मोनार्की है उसके खिलाफ एक माहौल बनने लगा और यहाँ पे फुल फ्लेज्ड फ्रेंच रिवॉल्यूशन देखने को मिला। फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है अभी हमने उसको अपने चैनल पे कवर नहीं किया है। अगर आप चाहते हैं कि हम उसे चैनल पे कवर करें तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, हम उसे भी अच्छे से कवर कर देंगे। अब यहाँ पे हुआ क्या कि 1789 में अनरेस्ट हुआ। धीरे धीरे वहाँ पे लोगों के बीच में जो मोनार्की थी उसके प्रति जो है गुस्सा आने लगा कि भाई ये हमें दबा रहा है या जो भी सिचुएशंस हैं वो हम फ्रेंच रिवॉल्यूशन में कवर करेंगे। तो उसके बाद एक अनरेस्ट 1789 में होता है। फिर 14 जुलाई को क्या हुआ, मॉब यानी एक बहुत बड़ा ग्रुप जो था उन्होंने बेस्टाइल जो जेल है वहाँ पे अप्रोच किया, यानी वो उस तरफ जाने लगे। वहाँ पे उन्होंने आर्म्स और एमुनिशन जो वहाँ पे स्टोर थे उसकी डिमांड करी। अब यहाँ पे ये जेल है तो ऐसा तो है नहीं कि जनता में से आम बनता एकदम से आएगा और जो आर्म और एमुनिशन है वो पकड़ के ले जाएगा, ऐसा तो होगा नहीं। वहाँ पे ऑब्वियसली गार्ड्स होंगे, तो वहाँ पे जो गार्ड्स थे उन्होंने रेजिस्ट किया उन लोगों को। जैसे ही रेजिस्ट किया तो जो अटैकर्स थे, जो मॉब थे, उन्होंने उस पूरे के पूरे प्रिजन को, इस पूरी की पूरी जेल को कैप्चर कर लिया। और यहाँ पे जो सात प्रिजनर्स थे जिनको यहाँ पे जेल में डाला गया था उनको भी रिलीज़ कर दिया और बाकी जो आर्म्स एंड एमुनिशन यहाँ पे थे वो भी लूट लिए। तो जैसे ही वहाँ पे रिवोल्यूशनरीज ने बेस्टाइल को टेक ओवर कर लिया, यानी वहाँ पर जो वहाँ के जो गार्ड्स थे उनको मार के या भगा के उसके ऊपर कब्जा कर लिया, वहाँ से माना जाता है कि फ्रेंच रिवोल्यूशन की बिगिनिंग होती है। तो धीरे धीरे माहौल तो पहले बनाया जा रहा था, लेकिन ऑफिशियली जो फ्रेंच रिवोल्यूशन है इसकी बिगिनिंग तब मानी जाती है जब कुछ मॉब्स ने, कुछ रिवोल्यूशनरीज ने बेस्टाइल जो जेल थी उसके ऊपर कब्जा किया, वहाँ पे गार्ड्स के साथ लड़ाई करी, वहाँ पे उनको भगाया, आर्म्स एंड को कैप्चर किया और सात जो प्रिजनर्स थे उनको वहाँ से रिलीज़ कर दिया। तो इसलिए क्योंकि ये सारी चीज़ें 14 जुलाई को हुई तो ये सिंबल बन गया end of ancient monarchical regime का, कि यहाँ से अब जो एंशिएंट मोनार्कियल रिजीम है उसका खात्मा शुरू हो जाएगा। तो इसलिए 14 जुलाई को हर साल bastille डे के तौर पे मनाया जाता है। इसको france में फेटे नेशनले और नेशनल सेलिब्रेशन भी बोलते हैं। तो फ्रेंच भाषा में इसको फेटे नेशनले हुआ ये फ्रेंच भाषा में, और नेशनल सेलिब्रेशन जो है वो इसे कहा जाता है bastille डे को। अब इसे 1880 में आके एक ऑफिशियली हॉलीडे बना दिया। पहले था कि ठीक है आज के दिन हमारा फेटे नेशनले है, नेशनल सेलिब्रेशन है, लेकिन 1880 में आके इसे हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया गया। अब इसकी स्टार्टिंग से ही यहाँ पे मिलिट्री परेड्स होती हैं, फायरवर्क्स होती हैं, स्पीचेस दी जाती हैं, पब्लिक डिस्प्ले होता है और अलग-अलग प्रकार के जो सेलिब्रेशंस हैं वो होती है और खुशी मनाई जाती है कि भैया जो स्ट्रिंजेंट जो मोनार्कियल रूल था उसका डाउनफॉल हो गया। यहाँ पे एक स्लोगन जो है विवे ले फोर्टीन जूलियट, ये काफ़ी फेमस है। bastille डे के साथ ये स्लोगन एसोसिएटेड है, विवे ले फोर्टीन जूलियट। इसका मतलब क्या हुआ, long live the fourteenth of July. तो bastille डे के साथ ये स्लोगन जो है ये एसोसिएटेड है, ये बड़ा फेमस स्लोगन है, long live the fourteenth of July. तो क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि इसी से जो स्ट्रिंजेंट मोनार्कियल रूल था इसी तारीख से उसके एंड की खात्मे की शुरुआत हुई थी। अब ये तो हो गया france का bastille डे। हमने देखा bastille डे france में क्यों मनाया जाता है, और इस बार ये जो नेशनल सेलिब्रेशन है इसमें गेस्ट ऑफ ऑनर हमारे भारत के प्रधानमंत्री श्री narendermodi जी होंगे, जो कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बनेंगे। पहले मनमोहन सिंह जी थे 2009 में। अब यहाँ पे ये तो france की बात होगी, लेकिन कुछ और भी देश हैं जहाँ पे bastille डे मनाया जाता है। उसका रीज़न अपना उनके पास अलग-अलग है, लेकिन कहाँ उनको bastille डे ही जाता है। तो ये तो हो गया bastille डे जो france में मनाया जाता है। फिर एक न्यूजीलैंड देश है, सब जानते हैं, बहुत ही फेमस देश है। न्यूजीलैंड की खासियत यह है कि न्यूजीलैंड में बहुत इंसानों से ज़्यादा भेड़ें हैं ऐसा कहा जाता है, और इस देश में सांप बिल्कुल नहीं मिलते हैं। तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो मतलब इंटरेस्टिंग फैक्ट है, तो मुझे पता था तो मैं सोचा आपको बता देता हूँ। तो न्यूजीलैंड एक देश है। अब न्यूजीलैंड यहाँ पे जो bastille डे है उसको लेबर डे बोलते हैं। ये आता है अक्टूबर के फोर्थ मंडे, जो चौथा मंडे होता है, चौथा सोमवार होता है अक्टूबर महीने का, वहाँ पे ये मनाया जाता है। अब ये क्यों मनाते हैं? ये इसलिए मनाते हैं क्योंकि यहाँ पर एक कैंपेन चली थी कि जो वर्क डेज हैं वो एट आवर डे कर दिया जाए, मतलब दिन में आठ घंटे काम किया जाए, और न्यूजीलैंडर्स जो हैं वहाँ पे उन्हें एक्स्ट्रा डे मिले रेस्ट करने के लिए अपने काम से, और थ्री डे मिले वीकेंड में पिकनिक्स मनाने के लिए और बाकी एक्टिविटीज़ के लिए। तो इस चीज़ को, इस दिन को इस कैंपेन के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है अक्टूबर के फोर्थ मंडे के दिन लेबर डे के तौर पे बैस्टाइल डे न्यूजीलैंड में मनाया जाता है। फिर आता है मलेशिया, यहाँ पे इसको हारी मेरदेका बोलते हैं। इकतीस अगस्त को यह मनाया जाता है और यहाँ पे मलेशिया की फॉर्मेशन हुई थी इस दिन और अंग्रेज मलेशिया के ऊपर भी राज करते थे, तो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल से इंडिपेंडेंस मिली थी मलेशियंस को और फिर उन्होंने अपने देश की फॉर्मेशन करी इकतीस अगस्त को, तो इसलिए वो वहाँ पे इस प्रकार से बैस्टाइल डे मनाया जाता है जिसको हरी मारदेका वहाँ पे बोलते हैं। फिर आता है जर्मनी, इसको जर्मन यूनिटी डे जो है वो जर्मनी में बोला जाता है। तीन अक्टूबर को ये होता है। आपने शायद बचपन में नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा कि जर्मनी एक देश था, फिर वो डिवाइड हो गया, दो हिस्सों में बट गया, ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि ये दोनों बाद में फिर से एक हो गए। जर्मनी एकीकरण आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो ईस्ट और वेस्ट जर्मनी जो थे वो तीस साल तक डिवाइडेड रहे थे, फिर बाद में जब ये साथ में आ गए तो उस दिन को तीन अक्टूबर को जर्मन यूनिटी डे के तौर पे मनाया जाता है। फिर एक आता है अल्जीरिया, यहाँ पर रिवोल्यूशन डे के तौर पे इसे मनाया जाता है एक नवंबर को। अल्जीरिया रिवोल्यूशन डे जो है ये इनिशियल आउटबर्स्ट जो थी रिवोल्यूशन की फ्रेंच कॉलोनियल रूल के खिलाफ नाइनटीन फिफ्टी फोर में। तो अल्जीरिया के ऊपर पहले फ्रेंच का राज हुआ करता था, तो फिर वहाँ पे फ्रेंच के खिलाफ यहाँ पे रिवोल्यूशन होता है, तो उसकी जो इनिशियल आउटबर्स्ट है, जैसे कि मैंने आपको france वाले जो बैस्टाइल डे है उसमें मैंने आपको बताया कि चौदह जुलाई को क्या हुआ, जो बैस्टाइल जो वहाँ पे जेल थी उसे कैप्चर किया गया, तो ये एक इनिशियल आउटबर्स्ट था। तो उसी प्रकार का इनिशियल आउटबर्स्ट जो रिवोल्यूशन के तौर पे france कॉलोनियल रूल के खिलाफ नाइनटीन फिफ्टी फोर में हुआ अल्जीरिया में, तो उसको रिवोल्यूशन डे या अल्जीरिया का रिवोल्यूशन डे के तौर पे मनाया जाता है एक नवंबर को। तो ये हैं अलग-अलग देशों के अपने अपने बैस्टाइल डे। ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, GK, tricks, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। GK currentaffairs की ऐसी Videos को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.